नमस्कार, आप देख रहे हैं बाहू एक्सप्रेस और मैं हूं आपके साथ कृतिका। जम्मू में रिलायंस की ओर से रिटेल स्टोर खोलने के लिए जो प्रदर्शन हो रहा है, आप लोग उस बारे में अपडेट्स देख ही रहे हैं, जहां कुछ लोग इसके पक्ष में हैं कि रिटेल स्टोर्स जम्मू में खुलने चाहिए, वहीं कुछ लोग इसका विरोध भी करते नजर आ रहे हैं। हालांकि अगर बात करूं तो कुछ लोग जो इसके पक्ष में हैं कि रिटेल स्टोर जम्मू में खुलने चाहिए, उनका ये कहना है कि इससे जो बेरोज़गारी बढ़ी है वो कम हो जाएगी, यानी कि कुछ लोगों को उसमें काम मिलेगा। लेकिन जो लोग इसका विरोध कर रहे हैं उनका ये कहना है कि जहां 100 लोगों को रोज़गार मिलेगा, वहीं वो 100 लोग जो दुकानें चलाते हैं रिटेल्स की, उनको इस चीज़ से काफ़ी नुकसान होगा। अगर मैं बात करूं रिलायंस कंपनी की, तो उनकी ओर से जम्मू में रिटेल स्टोर खोलने समेत जम्मू कश्मीर की अनदेखी के विरोध में chamber of commerce and industry Jammu ने आज ऐलान किया है। Chamber of commerce and industry ने इन मुद्दों पर बुधवार को जम्मू बंद करवाने जा रही है, यानी कि जिसकी घोषणा आज एक प्रेस वार्ता में होने की संभावना है और बुधवार को जम्मू बंद की कॉल है। यानी कि 22 सितंबर को जो रिलायंस स्टोर खुल रहे हैं, रिटेल शॉप्स यहाँ खोली जा रही हैं, उनका विरोध करने के लिए 22 सितंबर यानी बुधवार को जम्मू बंद की कॉल चैम्बर की ओर से आ चुकी है। और इस मुद्दे पर traders federation warehouse Nehru market ने पिछले कुछ दिनों में आपने देखा था कि उनकी ओर से एक संवाददाता सम्मेलन कर सरकार के इस कदम के खिलाफ उन्होंने आवाज़ उठाई थी और इस चीज़ की चेतावनी दी थी कि अगर इस बारे में कोई भी सुनवाई नहीं हुई तो जम्मू में बंद की कॉल की जाएगी। और अगर मैं बात करूं जम्मू में व्यापारियों के संगठनों की, उनकी बात करूं तो चैम्बर और वेयर हाउस के अलावा chamber of traders federations, retailers federation Jammu, Raghunath Bazar businessman association, Kanak Mandi traders association व अप्सरा रोड ट्रेडर्स एसोसिएशन मुख्य संगठन है। और वेयर हाउस फेडरेशन के प्रधान दीपक गुप्ता की ओर से रिलायंस स्टोर खोलने का मुद्दा उठाए जाने के साथ सभी संगठन और एकजुट होकर आवाज़ बुलंद करने की तैयारी में है। अगर मैं आपको बताऊं कि अरुण गुप्ता प्रधान chamber of commerce and industry Jammu का क्या कहना है, तो उन्होंने ये कहा है कि जम्मू के लोगों और ख़ास तौर पर व्यापारियों की काफ़ी अनदेखी की जा रही है। जम्मू कश्मीर प्रशासन जम्मू के व्यापारियों की सुध नहीं ले रहा है और पहले जम्मू में बेस्ट प्राइस खोला गया, बिग बाज़ार खोला गया और अब रिलायंस स्टोर खोलने की तैयारी है। ये सिर्फ जम्मू में ही हो रहा है। केंद्र सरकार का भी कश्मीर के प्रति प्रेम भंग नहीं हो रहा। कश्मीर हमारा हिस्सा है और उसके साथ प्रेम वाजिब भी है, लेकिन जम्मू की अनदेखी करके ये प्रेम बर्दाश्त के बाहर है। अब समय आ गया है कि इस अनदेखी के खिलाफ सख्त कदम उठाया जाए, ऐसा अरुण गुप्ता प्रधान chamber of commerce and industry Jammu का कहना है। और अगर बात करूं दीपक गुप्ता प्रधान traders federation warehouse Nehru market का कहना है कि सरकार कहती है बड़े स्टोर खुलेंगे, रोज़गार मिलेगा, बड़े स्टोर खुलेंगे तो युवाओं को रोज़गार जो है उसका बढ़ेगा। मैं पूछता हूं कि अगर एक स्टोर खुलने से 100 लोगों का रोज़गार मिलता है तो उस एक स्टोर की वजह से जो 100 दुकानें बंद होंगी और 500 लोग बेरोज़गार हो जाएंगे, उसका जिम्मेदार कौन होगा? बेस्ट प्राइस को ही देख लें, इसके खुलने से 1 किलोमीटर दायरे में दुकानदारों का कामकाज बिल्कुल ही बंद हो गया। कुछ ने दुकानें बंद कर दी तो कुछ ने परिवार पालने के लिए काम वहां पर बदल दिया। जम्मू बहुत छोटा शहर है, यहाँ गली मोहल्ले और छोटी छोटी दुकान दुकानें हैं जो ऐसे स्टोर खुलने से बंद हो जाएंगी, जिन्हें इसीलिए इन्हें रोकने के लिए व्यापारी हर मोर्चे पर लड़ाई के लिए तैयार हैं। यानी कि उनकी ओर से साफ तौर से कहा गया है कि जब पहले बेस्ट प्राइस खोला गया, उस दायरे में जितनी भी दुकानें थी रिटेल की, उनका काम बिल्कुल ही तरीके से बंद हो गया। अगर मैं बात करूं जम्मू सिटी के, यहाँ पर जो बिग बाज़ार खोला गया है उसके आसपास भी दायरे में दुकानों में लोगों का कामकाज ख़त्म हो गया, क्योंकि यहाँ पर ऑफर्स दी जाती हैं, लोगों को होलसेल में सामान मिल जाता है तो लोग डायरेक्टली वहाँ जाते हैं, ना कि दुकानों से सामान लेते हैं, जिस वजह से उनका रोज़गार नहीं चल रहा है। अगर मैं बात करूँ कोविड की, तो काफ़ी समय तक दुकानें भी बंद रहीं, जिससे लोगों का रोज़गार रुक भी गया था, तो लोग उसके इकोनॉमिकली फाइनेंशियली जो है काफ़ी ज़्यादा उस चीज़ से डाउन हो चुके थे। लेकिन अब ये रिलायंस के रिटेल स्टोर खोलने जो खुलने जो जा रहे हैं जम्मू में, इस वजह से काफ़ी लोगों को बेरोज़गार होना पड़ेगा। सरकार ने ये चीज़ कही है कि जब रिटेल स्टोर खुलेंगे उसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को काम मिलेगा, उनका रोज़गार बढ़ेगा। लेकिन जो पीछे 100 दुकानें बंद होंगी और उस 100 दुकानों में 500 लोग काम कर रहे होंगे, उनका जवाबदेही कौन होगा, उनका ख्याल कौन रखेगा और उनका परिवार जो है वो कौन चलाएगा? तो ये सवाल लगातार उठाए जा रहे थे और प्रदर्शन भी आपने पहले देखा था कि रिलायंस रिटेल स्टोर खोलने के लिए प्रदर्शन किया गया, लेकिन अब बुधवार को यानी 22 सितंबर को जम्मू बंद की कॉल चैम्बर की ओर से आ चुकी है और इसका विरोध जो है उनकी ओर से कहा गया है कि जिस जिस हद तक होगा उनकी ओर से इस बारे में व्यापारियों के लिए आवाज़ लगातार उठाई जाएगी। आप लोगों की क्या राय है इस बारे में कि रिटेल स्टोर जम्मू में खुलने चाहिए या नहीं? इस बारे में आप लोग अपनी राय ज़रूर दें और ऐसे जुड़ रहे हैं बाहू एक्सप्रेस के साथ।